नमस्कार साथियों, कार्यालय निदेशक माध्यमिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर की ओर से शैक्षणिक सत्र 2023-24 में दक्षता आधारित शिक्षणों, शिक्षण से शैक्षिक उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु Rajasthan Ke Shiksha Mein Badhate Kadam कार्यक्रम की विस्तृत कार्य योजना तैयार की गई है। उसी कार्य योजना से परिचित करवाने के लिए मैं RAM NIWAS MEHRA आपके साथ इस वीडियो में उपस्थित हूं। आपको मैं इस वीडियो में बिल्कुल सिंपल और सरल भाषा में बताऊंगा कि जो कार्य योजना तैयार की गई है उस पर आपको सत्र पर्यंत कार्य कैसे करना है, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो साथियों, सबसे पहले मेरा आपसे निवेदन रहेगा कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी प्रेस कीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार की इंफॉर्मेटिव वीडियोज जो आपके कार्य को आसान कर दे वो वीडियो आपको लगातार इस चैनल पर मिलने वाली है। तो चलिए साथियों, परिचित होते हैं उस विस्तृत कार्य योजना से जो शैक्षणिक सत्र 2023-24 के लिए बनाई गई है। आपके साथ कुछ मुख्य बिंदुओं पर चर्चा करूंगा। बाकी यदि ये आप ये आदेश पूरा अपने पास चाहते हैं तो इस आदेश को मैंने अपने telegram channel पर उपलब्ध करवा दिया है, जिस telegram channel का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप उस टेलीग्राम उस लिंक पर जाकर क्लिक कीजिएगा, आप टेलीग्राम ग्रुप में जाएंगे, वहां से आप ये पूरा आदेश डाउनलोड कर कर अपने पास रख सकते हैं। पूरे सत्र पर्यंत इस पर कार्य होगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके साथ यहाँ कुछ मुख्य बिंदुओं पर ही चर्चा करूंगा। बाकी यदि आपको अधिक जानकारी चाहिए तो आप इस आदेश को ग्रुप से डाउनलोड करके प्रिंट करके अपने पास रखिए और इस आदेश के अनुरूप राजस्थान में शिक्षा के बढ़ते कदम जो कार्यक्रम है उस पर कार्य कीजिएगा। और हाँ साथियों, एक बात और आप अवश्य ध्यान रखिएगा, इस वीडियो का बनाने का जो मेरा उद्देश्य है वो सिर्फ आपको इस आदेश से परिचित करवाना है। यदि मेरे एक्सप्लेन करने के तरीके में और आदेश में किसी प्रकार का विरोधाभास आता है तो आप आदेश को ही प्राथमिकता दीजिएगा। मैं सिर्फ आपको यहाँ आदेश को एक्सप्लेन करके समझा रहा हूँ ताकि आपको जो आपका कार्य है उसे करने में आसानी रहे। तो सबसे पहला जो बिंदु आपको यहाँ मिलेगा, इस पर मिलेगा लर्निंग गैप्स को दूर करने के लिए ब्रिज रेमिडिएशन कार्यक्रम जो RKSMBK है वो क्या है, वो आपको यहाँ स्पष्ट किया गया है कि जो लर्निंग गैप्स है बच्चों में उनको दूर करने के लिए ब्रिज रेमिडिएशन ये कार्यक्रम है। इसमें आगे आपको यहाँ बताया जा रहा है विद्यार्थियों को उनके लर्निंग लेवल के आधार पर पृथक पृथक समूह का निर्माण कर रेमिडिएशन शिक्षण करवाया जाएगा। अब आपको इस बात को यहाँ ध्यान रखना है कि आपको पृथक पृथक समूहों में बच्चों को बिठाकर उनका अध्ययन करवाना है। उनके लर्निंग लेवल के अनुसार आप समूह बनाएंगे और उन, उसी अनुसार उनको रेमिडिएशन शिक्षण करवाएंगे। तो ये आपका जो लर्निंग गैप्स है बच्चों का वो दूर होगा। इसके तहत निम्नलिखित कार्रवाई की जाएगी। अब कार्रवाई क्या-क्या की जाएगी वो आपको यहाँ एक्सप्लेन किया जा रहा है।
जिसमें आपको पहले नंबर पर बताया जा रहा है वर्कशीट का वितरण एवं प्रयोग। आपको वर्कशीट का वितरण कैसे करना है, प्रयोग कैसे करना है, वर्कशीट आपको कहाँ से मिलेगी, वो संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ दी जा रही है। यहाँ आगे बताया जा रहा है सत्र 2023-24 के लिए R S C E R T द्वारा नवीन वर्कबुक तैयार की गई है। अब जो बच्चों के लिए नवीन वर्कबुक तैयार है और वो आने ही वाली है, जिसको तैयार किया गया है R S C E R T द्वारा तैयार किया गया है, जिसके विद्यालय में अगस्त या सितंबर माह तक पहुंचना, पहुंचनी संभावित है। मतलब जो ये वर्कबुक है अभी विद्यालयों में आपके पास नहीं आई है, परंतु अगस्त या सितंबर माह तक ये आपके पास पहुंच जाएगी। अतः उक्त रेमेडिएशन शिक्षा बाधित ना हो, इसलिए विषयवार remediation worksheet R S C R T द्वारा तैयार कर स्माइल ग्रुप शाला दर्पण RKSMB के ऐप में सीडीओ के माध्यम से विद्यालय तक पहुंचाई जाएगी। अब आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो वर्कबुक जो आपके पास आएगी वो तो अगस्त सितंबर में आएगी, परंतु जो आपके पास वर्कशीट पहुंचेगी वो कैसे पहुंचेगी, आपको यहाँ स्पष्ट कर दिया गया है कि आप जो स्माइल ग्रुप बनाए गए हैं शाला दर्पण के माध्यम से भी आप तक पहुंच जाएगी और RKSMB के ऐप में भी आपको ये वर्कशीट अवेलेबल रहेगी और सीडीओ के माध्यम से भी विद्यालय तक पहुंचाई जाएगी। आपको वर्कशीट पर कार्य करवाना होगा विद्यार्थियों को। तो आप अभी आप इंतजार कीजिए, आपके पास वर्कशीट वो ये वर्कबुक तो अगस्त सितंबर में आएगी, लेकिन आपको वर्कशीट पर काम अभी से करना शुरू कर देना है, ऐसा यहाँ स्पष्ट किया जा रहा है। अब आगे आपको और स्पष्ट किया जा रहा है कि जो आपकी वर्कबुक आएगी वो अगस्त सितंबर माह तक आने की संभावना है, तो आपको बच्चों से कार्य कैसे कराना है क्योंकि आपके पास वर्कशीट नहीं है, तो वो यहाँ क्लियर किया गया है। विद्यालय में कार्य पुस्तिकाओं के उपलब्ध होने तक विद्यार्थियों का अभ्यास कार्य जारी रहे। इस, इस, इसके हेतु कक्षा तीन से आठ तक की हिंदी, गणित एवं अंग्रेजी विषयों के कार्य पत्रकों को शाला दर्पण, शाला दर्पण पर भी साथियों कार्यपत्रक आपके लिए उपलब्ध करवा दिए जाएंगे। व्हाट्सएप, RKSMB के ऐप पर से संस्था प्रदान आवश्यक रूप से डाउनलोड व प्रिंट करवा कर शिक्षकों को उपलब्ध करवाएंगे। इस बात को आपको ध्यान रखना है कि जो वर्कशीट रहेगी वो किस किस की रहेगी, हिंदी, गणित, अंग्रेजी की रहेगी और तीन से आठ तक रहेगी। तो जब तक वर्कबुक आपके पास नहीं आती है तब तक आपको कार्यपत्रक कहाँ से डाउनलोड करने वो या, यहाँ स्पष्ट किया गया है। शाला दर्पण, व्हाट्सएप और RKSMB के ऐप से संस्था प्रदान इन कार्यपत्रकों को डाउनलोड करेंगे, प्रिंट करवाएंगे और शिक्षकों को उपलब्ध करवाएंगे और बच्चों से उन पर कार्य करवाएंगे उनके समूह के अनुसार। दूसरा जो बिंदु यहाँ क्लियर किया जा रहा है, वर्कशीट प्रिंट करने के लिए आपको कंपोजिट ग्रांट, छात्र कोष, विकास अनुदान या अन्य बजट विकल्पों का उपयोग कर सकते हैं। तो अब आप कहेंगे कि भाई हमारे पास जो वर्कशीट डाउनलोड करेंगे उसे प्रिंट करवाएँगे तो उसका पैसा कहाँ से आएगा, तो आपको पैसा कहाँ से खर्च करना है वो भी निर्देश आपको यहाँ जारी कर दिए गए हैं, जिसमें आपको बताया गया है कि आप वर्कशीट को प्रिंट करवाने के लिए कंपोजिट स्कूल ग्रांट का उपयोग कर सकते हैं, छात्र कोष यदि आपके विद्यालय में चलता है तो उसका उपयोग कर सकते हैं, विकास अनुदान या अन्य बजट विकल्पों का उपयोग कर सकते हैं। अगली जो जानकारी आपको यहाँ शेयर की जा रही है उसमें बताया जा रहा है समस्त पीओ यह सुनिश्चित करेंगे कि उनके परिक्षेत्र के कक्षा तीन से आठ के सभी विद्यार्थियों के पास वर्कशीट उपलब्ध हो। ये पीओ का कार्य रहेगा कि सभी तीन से आठ के जो बच्चे हैं उनके पास वर्कशीट उपलब्ध होनी चाहिए। वो किसी भी तरह से हो, वो चाहे भाई डाउनलोड करवाएं आप विद्यालय के संस्था प्रधान से करवाएं या वह खुद जो पीओ महोदय वो अपने विद्यालय से डाउनलोड करके भी उनको अवेलेबल करवा सकते हैं। ये भी आगे आपको यहाँ स्पष्ट किया जाएगा। वर्कशीट का मुद्रण विद्यालय या पंचायत स्तर पर किया जा सकता है। तो आपको यहाँ क्लियर हो चुका है कि जो वर्कशीट है उसका उसका प्रिंट आउट आप विद्यालय स्तर से भी ले सकते हैं या पंचायत स्तर से पीओ महोदय भी आपको अवेलेबल करवा सकते हैं। अब आपको यहाँ जो दूसरे नंबर पर जानकारी दी जा रही है उसमें बताया जाएगा कि दक्षा दक्षता आधारित शिक्षण कार्यक्रम के चरण, जो दक्षता आधारित जो शिक्षण होगा हमारा विद्यार्थियों का, उसके कितने चरण हैं वो जानकारी आपको यहाँ अवेलेबल करवाई जा रही है। तो ये जानकारी भी हम देख लेते हैं। समस्त राजकीय विद्यालय में जुलाई, अब आपको यहाँ ध्यान रखना है ये कार्यक्रम RKSMB के जो कार्यक्रम चलाया जा रहा है ये जुलाई 2023 से अप्रैल 2023 तक यह दक्षता आधारित शिक्षण कार्यक्रम चरणबद्ध रूप से संचालित होगा। अब साथियों यहाँ थोड़ा सा मुझे क्लियर नहीं दिख रहा है, इसके दो चरण रहेंगे। जैसा कि आपको यहाँ स्पष्ट हो रहा है कि जो ये कार्यक्रम है जुलाई से चलेगा और अप्रैल चौबीस तक चलेगा, इसके दो चरण होंगे, यहाँ से हमें स्पष्ट हो रहा है। अब आपको यहाँ प्रथम चरण बताया जाएगा कि प्रथम चरण कब से कब तक रहेगा, उसमें क्या कार्य करना है, कार्य और कौन से दिन से कित तो प्रथम चरण की जानकारी आपको यहाँ दी गई है। प्रथम चरण में आपको क्या क्या करना है वो देख लेते हैं हम। प्रथम चरण में कक्षा के सभी विद्यार्थियों को दक्षता आधारित क्लस्टर वर्कबुक वर्कबुक प्राप्त होने तक वर्कशीट प्रिंट से। आपको क्लस्टर वर्कबुक क्या है कि जब तक आपको वर्कबुक प्राप्त नहीं होती है तब तक जो आपने वर्कबुक के जो वर्क वर्कशीट की जो प्रिंट ली है उससे कार्य आपको करवाना है कि सहायता से बिहाइंड ग्रेड। आपको यहाँ ध्यान रखना है कि सहायता से बिहाइंड ग्रेड दक्षता आधारित शिक्षण करवाया जाना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब ये कब तक चलेगा? अक्टूबर तेईस तक चलेगा। तक प्रत्येक सप्ताह, अब सप्ताह में सोमवार से शुक्रवार प्रति दिवस कुल आठ कालांशों में से प्रथम तीन कालांश में वर्कबुक आधारित शिक्षण अर्थात रेमिडेशन शिक्षण के लिए निर्धारित रहेंगे। अब आपको इस बात को ध्यान रखना है कि आपके विद्यालय में जो आठ कालांश चलते हैं, उसमें से प्रथम तीन कालांश जो रहेंगे, वो दक्षता आधारित शिक्षण के रहेंगे, रेमिडेशन प्रोग्राम जो चलाया जा रहा है उसके रहेंगे। शेष पाँच कालांशों में कक्षा स्तर का अध्ययन करवाया जाएगा। आपको इस बात का ध्यान रखना है। अब यहाँ आपको दूसरे चरण की भी जानकारी दी गई है। दूसरा चरण आपका कब से प्रारंभ होगा? नवंबर 2023 से अप्रैल 2024 तक जो आपका दूसरा चरण है वो चलेगा। अब इस चरण में आपको क्या कार्य करना है वो यहाँ स्पष्ट किया गया है। तक प्रत्येक सप्ताह सोमवार से शुक्रवार प्रति दिवस प्रथम दो कालांश रेमेडियल शिक्षण के लिए निर्धारित रहेंगे तथा समूह अध्ययन निरंतर रहेगा। तो अब आपको यहाँ क्लियर हो जाता है कि प्रथम चरण में तो जो विद्यार्थियों के कितने कालांश रहेंगे, वो तीन कालांश आपको रेमिडेशन के रहेंगे और द्वितीय चरण में दो कालांश रेमिडेशन के रहेंगे। यहाँ से क्लियर हो जाता है और दो चरणों में हमारा ये कार्यक्रम चलेगा। पहला जो चलेगा जुलाई से अक्टूबर तक चलेगा और दूसरा जो चरण रहेगा वो नवंबर से अप्रैल तक चलेगा। यहाँ से क्लियर हो चुका है हमें। अब बिंदु संख्या दो पर आपको क्लियर किया गया है कि विद्यार्थियों का आपको समूह समूहीकरण कैसे करना है। तो आपको यहाँ ध्यान रखना है, वर्कबुक में उपलब्ध बेसलाइन असेसमेंट शीट के माध्यम से विद्यार्थियों की गत कक्षा स्तर की दक्षताओं का आकलन होगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है, जिससे उन्हें को लर्निंग लेवल के आधार पर अध्ययन की सुविधा के लिए समान आवश्यक अध्ययन दक्षता के आधार पर शाला दर्पण पर की गई प्रविष्टि के आधार पर दो अध्ययन समूह बनाए जाएँगे। आपको कितने समूह बनाने हैं वो आपको यहाँ क्लियर हो जाता है कि दो अध्ययन समूह बनेंगे विद्यार्थियों का, एक कक्षा स्तर का और एक कक्षा से निम्न स्तर का। ये दो समूह आपको बनाने हैं। इसके पश्चात में कक्षा तीन से आठ तक के समस्त विद्यार्थियों को दो समूह में पृथक पृथक बिठाया जाएगा और फिर आपको जो आपका कक्षा स्तर का समूह है और एक कक्षा से निम्न स्तर का समूह है उनको अलग अलग बिठाना है। अब आगे आपको समूह कैसे बनाने हैं और जानकारी दी गई है। शिक्षकों द्वारा 60 प्रतिशत से अधिक प्रश्नों को सही करने वाले विद्यार्थियों को समूह एक में और 60 प्रतिशत से कम प्रश्न को सही करने वाले विद्यार्थियों को समूह दो में समूहीकृत किया जाना है। अब आपको इस बात का ध्यान रख लेना है कि जो बच्चे 60 परसेंट से अधिक प्रश्नों को हल करेंगे उनको आप समूह एक में रख लेंगे और 60 प्रतिशत से कम जो अंक प्रश्न हल करेंगे उनको आप समूह दो में रख लेंगे। आप इस तरह से दो समूहों का निर्माण करेंगे। दोनों विद्यार्थी समूह का बिहाइंड ग्रेड दक्षता आधारित अध्ययन कराया जाना है। अब आपको इस बात को तो ध्यान रखना है कि आप भले ही आपके पास दोनों समूह हो, लेकिन दोनों विद्यार्थी समूहों को बिहाइंड ग्रेड दक्षता आधारित अध्ययन आपको करवाना है। परंतु शिक्षकों को ध्यान विद्यार्थी समूह की उस सामान्य दक्षताओं पर होना चाहिए जिस दक्षता में विद्यार्थी संघर्ष कर रहे हैं। तो शिक्षक का, शिक्षकों का ध्यान कहाँ होना है, किस जगह रखना है शिक्षकों का, वो भी यहाँ आपको क्लियर कर दिया गया है कि जिस दक्षता में विद्यार्थी संघर्ष कर रहे हैं उस पर शिक्षकों का ध्यान होना आवश्यक है, क्योंकि इन्हें बिहाइंड ग्रेड दक्षता अभी वर्धन की अधिक आवश्यकता है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगला जो तीसरे नंबर का बिंदु यहाँ क्लियर किया जा रहा है, समूहीकरण में संस्था प्रधान द्वारा यह आवश्यक रूप से सुनिश्चित किया जाएगा कि विद्यार्थी में हीन भावना नहीं आए। अब आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि यदि आपने समूह एक और समूह दो बनाए हैं तो जो संस्था प्रधान महोदय हैं ये, ये इस बात का ध्यान रखेंगे कि बच्चा अपने आप में कहीं हीन भावना महसूस ना करना लगे कि भाई मैं कमज़ोर हूँ इसलिए मुझे अलग ग्रुप में रख दिया सर ने और जो मेरे से अच्छा है उसे अलग ग्रुप में रख दिया, तो ये हीन भावना विद्यार्थियों में नहीं आए। ऐसा प्रयास संस्था प्रधान महोदय को करना है। उन्हें बच्चों को समझाना होगा कि भाई आपको ऐसे आपको ग्रुप में सिर्फ आपकी दक्षता स्तर पर लाने के लिए रखा गया है, बाकी और कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको बच्चों को मोटिवेट करके भी रखना है। कोई शिकायत प्राप्त होने पर संस्था प्रधान द्वारा उसका त्वरित निवारण किया जाएगा। यदि ऐसी कोई शिकायत आती है विद्यार्थी की तो संस्था प्रधान को उसका तुरंत निवारण करना होगा। अब चौथा बिंदु जो आपको यहाँ ध्यान रखना है, विद्यालय के प्रकार के अनुसार विद्यार्थी सामूहिक समूहन का निर्धारण संस्था प्रधान स्वयं के स्तर पर कर सकेंगे। तो ये संस्था प्रधान को ये दिया गया है अधिकार कि वह विद्यार्थी का समूहीकरण संस्था प्रधान स्वयं के स्तर से भी कर सकते हैं। अब आगे जो आपको यहाँ जानकारी जा, दी जा रही है वर्कबुक वितरण की दी जा रही है। तो वर्कबुक आपको वितरण कैसे करना है, तो विभाग द्वारा लर्निंग लॉस, लॉस को दक्षता आधारित शिक्षण से recover R S C E R T द्वारा कक्षा तीन से आठ दक्षता आधारित क्लस्टर वर्कबुक विकसित की गई है। मतलब जो ये वर्कबुक आपके पास आएगी, अभी आई नहीं है, तो वो किसके द्वारा विकसित की गई है, R S C E R T द्वारा विकसित की गई है और तीन से आठ के लिए वर्कबुक विकसित की गई है। तो आगे इसमें बताया जा रहा है दक्षता आधारित शिक्षण के लिए इन कक्षाओं के समस्त विद्यार्थियों द्वारा निम्न वर्कबुक का उपयोग किया जाएगा। अब कक्षा आपकी कौन कौन सी रहेगी वो कक्षा आपको यहाँ बताया जा रहा है। कक्षा तीन के लिए जो बुक आएगी उसका नाम रहेगा पहल, और ये रहेगी बिहाइंड ग्रेड वाले के लिए लेवल एक और लेवल दो, जो मतलब लेवल एक से आप मतलब समझ सकते हैं कक्षा एक और कक्षा दो स्तर के जो बच्चे रहेंगे उनके लिए पहल बुक रहेगी। प्रयास जो बुक रहेगी वो कक्षा चार और पाँच के जो बच्चे हैं उनके लिए रहेगी, और ये बिहाइंड ग्रेड वाले इनके लिए कक्षा दो, कक्षा तीन और कक्षा चार तक के लिए ये काम में आ सकती है। उसके बाद प्रवाह जो बुक है वो कक्षा छः से सात के लिए रहेगी, बिहाइंड ग्रेड में ये काम आ सकती है चार पाँच छः के लिए। और प्रखर जो बुक रहेगी वो रहेगी कक्षा आठ, ये बिहाइंड ग्रेड में आएगी पाँच छः और सात कक्षा के लिए काम में। अब विषय कौन से विषय, तो वही तीन विषय आपको ध्यान रखने हैं, हिंदी, गणित और अंग्रेजी की ये बुक आने वाली है। तो आपको इनका नाम भी याद रखना है कि पहल है जो कक्षा तीन के लिए है, प्रयास जो वर्कबुक आएगी वो कक्षा चार और पाँच के लिए आएगी, प्रवाह जो वर्कबुक आएगी वो छः से सात के लिए आएगी, और प्रखर जो वर्कबुक आएगी वो कक्षा आठ के लिए आएगी। ये वर्कबुक अगस्त सितंबर माह तक सीबीओ कार्यालय तक कार्यालय तक संस्था द्वारा ब्लॉक स्तर तदुपरांत विद्यालय में पहुंचाई जाएगी। तो आपको यहाँ ध्यान रखना है कि ये बुक आपके पास अगस्त से सितंबर माह में आने की संभावना है। ब्लॉक स्तर तक वर्कबुक प्राप्त करने व भेजने हेतु सीबीओ नोडल अधिकारी होंगे। अब नवीन जो वर्कबुक आपके पास आ रही है उस कार्य पुस्तिका के संकेतांक आपको यहाँ बताए गए हैं, तो आप चाहें तो इन्हें रीड कर सकते हैं या फिर आपके पास जो वर्कबुक आएगी उस वर्कबुक में यहाँ स्पष्ट किए ये सारी चीज़ें स्पष्ट की जाएगी। तो आप एक बार वर्कबुक को अवश्य रीड करके देखिएगा, उसमें प्रश्न आता है शिक्षकों के लिए, तो ये सारी जानकारी नवीन वर्कबुक से संबंधित सारी जानकारी आपको वर्कबुक में मिल जाएगी। तो यहाँ आपको सारे जो ये शिक्षक संदेश, क्यूआर कोड, कठिनाई स्तर, ये सब आपको आपकी वर्कबुक में मिलने वाले हैं। जल्दी आपके पास वर्कबुक आ जाएगी। अब जो चौथे बिंदु पर आपको यहाँ क्लियर किया जा रहा है, दक्षता आधारित आकलन। अब आकलन के लिए आपको यहाँ बताया जा रहा है बेसलाइन आकलन। आपको सबसे पहले बेसलाइन आकलन करना है, तो उसमें जानकारी दी जा रही है। रेमिडेशन कार्यक्रम के प्रथम चरण में विद्यार्थियों के लर्निंग लेवल के जांच के लिए वर्कशीट वर्कबुक की शुरुआत में बेसलाइन आकलन पार्ट टू विद्यार्थियों द्वारा किया जाना है। वर्कबुक में भी साथियों आपको ये मिलने वाला है और जब तक वर्कबुक नहीं आती है तब तक आपको ऊपर बता दिया गया है कि आपको बेसलाइन कैसे लेना है, जो आपके पास व्हाट्सएप से, शाला दर्पण से या आर RKSMB के ऐप से आपके पास जो वो वर्कबुक पहुंचेगी उनको आपको डाउनलोड करना है और आपको बेसलाइन लेना है। तो पहले बिंदु में ये चीज़ क्लियर की जा रही है। जब वर्कबुक आ जाएगी तो आप उनमें भी कार्य ये करवा सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ बताया जा रहा है बेसलाइन आकलन में विद्यार्थियों के प्रदर्शन का वर्कबुक में रिकॉर्ड संधारण किया जाएगा। अब आपको जो आप बेसलाइन आप विद्यार्थियों का लेंगे उसका रिकॉर्ड आपको वर्कबुक में संधारण करना है तथा इसकी प्रविष्टि शाला दर्पण मॉड्यूल पर भी करनी है। जो शाला दर्पण पर इसके लिए मॉड्यूल आरंभ किया जाएगा उस पर भी आपको प्रविष्टि करनी होगी कि आपका कौन सा विद्यार्थी कौन से समूह में है, सारी जानकारी आपको वहां प्रविष्ट करनी होगी। उसके लिए मैं प्रत्यक्ष जब भी ये मॉड्यूल प्रारंभ होगा वीडियो आपके लिए जारी कर दूंगा। अब बात करें आगे तो आगे यहाँ आपको जानकारी दी जा रही है जिन विद्यालयों में वर्कबुक उपलब्ध नहीं हो पाई है उनके संस्था प्रधान शिक्षकों को पूर्व उल्लिखित समसा पोर्टल शाला दर्पण RKSMB के ऐप से बेसलाइन आकलन शीट डाउनलोड करवाकर उपलब्ध करवाएंगे। तो आपको यहाँ क्लियर कर दिया गया है कि यदि आपके पास जो वर्कबुक नहीं पहुंची है तो आपको कहाँ से जो बेसलाइन आकलन लेना है उसके लिए समसा पोर्टल, शाला दर्पण और RKSMB के ऐप है, वहां से आपको आकलन शीट डाउनलोड करनी है, प्रिंट उसका करवाना है और विद्यार्थियों को आपका बेसलाइन ले लेना है। तो आपको बेसलाइन के संबंध में जो वर्कशीट लेनी है वो कहाँ से लेनी है, सारी चीज़ यहाँ से क्लियर हो चुकी है। इसके आधार पर शिक्षकों द्वारा विद्यार्थियों का समूहीकरण कर विद्यार्थी के लर्निंग लेवल पर आधारित आवश्यक सहायता प्रदान की जानी है। और जब आप बेसलाइन विद्यार्थियों का ले लेंगे, उनका समूह दो, दो समूह बना लेंगे, उसी के अनुसार आपको शिक्षण करवाना है। अब जो आगे बात आती है वो रचनात्मक आकलन की आ जाती है, जिसे हम इंग्लिश में कह सकते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट। तो अब ये क्या होता है, आपको कब करना है, ये सारी जानकारी आपको यहाँ बताई जा रही है। विद्यार्थियों द्वारा अध्ययन की उपलब्धि के समयबद्ध आकलन हेतु वर्कबुक में चार से पांच वर्कशीट को पूरा करने पर रचनात्मक आकलन उपलब्ध है। अब आपको देखना है कि जो वर्कबुक आपके पास आएगी उसमें चार से पांच वर्कशीट में विद्यार्थी काम करेंगे। उसके बाद जो अगला जो प्रश्न आएगा उसमें रचनात्मक आकलन उपलब्ध आपके लिए रहेगा, तो आप विद्यार्थियों का आकलन वहीं से ले सकते हैं। आगे यहाँ जो जानकारी दी जा रही है इसे सप्ताह के अंत में करवाया जाना है। अब कब करवाना है आपको इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि सप्ताह के अंत में आप रचनात्मक आकलन करवाएंगे। यहाँ से क्लियर हो जाता है कि जो आप रचनात्मक आकलन लेंगे प्रत्येक सप्ताह के अंत में आपको रचनात्मक आकलन लेना है। इससे शिक्षकों को पता चलेगा कि सप्ताह में कराया अध्ययन से विद्यार्थियों को कितना समझ में आया है। अब आप यहाँ से क्लियर हो चुके होंगे कि जो आप सप्ताह के अंत में जो रचनात्मक आकलन लेंगे उससे अध्यापक को क्लियर हो जाएगा कि जो आपने अध्यापन करवाया है वो बच्चे कितने समझ पाए हैं, आप कितने अपने उद्देश्यों की पूर्ति कर पाए हैं। रचनात्मक आकलन आपको ये बताएगा। उसके बाद आगे जो रचनात्मक आकलन के बारे में यहाँ जानकारी हमें दी जा रही है, रचनात्मक आकलन में विद्यार्थी के प्रदर्शन की वर्कबुक में प्रविष्टि कर रिकॉर्ड संधारण किए जाना है और ऑनलाइन डाटा एंट्री नहीं करनी है। अब आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो आपका रचनात्मक आकलन होगा वो सिर्फ आपको वर्कबुक में रखना है, वर्कबुक में उसका रिकॉर्ड आप संधारण करेंगे और उसके अलावा यदि आप विद्यालय स्तर पर रिकॉर्ड बनाना चाहते हैं तो आप विद्यालय स्तर पर आपका रजिस्टर मेंटेन कर सकते हैं, परंतु इसकी ऑनलाइन एंट्री नहीं होगी, इस बात को आपको ध्यान रखना है। अगला जो आकलन आएगा आपका योगा योगात्मक आकलन आएगा, जिसे हम कहते हैं समेसिव समेटिव असेसमेंट। अब जो ये समय से समेटिव असेसमेंट जो होगा वो कब होगा, कैसे होगा, आपको ये सारी जानकारी यहाँ अवेलेबल करवाई हुई है। इसमें आपको सबसे पहले बताया जा रहा है शिक्षण प्रक्रिया कितनी सफल रही, इसका ज्ञान करने के लिए अर्थात अधिगम आकलन के लिए त्रैमासिक रूप से योगात्मक आकलन किए जाने हैं। अब आपको ये बात ध्यान रखना है कि जो आपका रचनात्मक आकलन जो होना था वो सप्ताह के अंत में रहेगा और योगात्मक जो आकलन होगा वो त्रैमासिक रहेगा, मतलब तीन महीने में एक बार होगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है। अब आपको यहाँ आगे बताया गया है शिविरा पंचांग में निर्धारित समय अनुसार कक्षा तीन, चार, छः व सात के लिए तीन दक्षता आधारित RKSMB के आकलन किए जाएंगे। आप शिविरा पंचांग देखिएगा, उसमें आपको स्पष्ट मिल जाएगा कि RKSMB के आकलन जो होंगे वो कौन सी कक्षा के होंगे, तीन, चार, छः और सात के होंगे, तीन आकलन होंगे, आपको यहाँ से क्लियर हो जाता है।
अब यहाँ पांचवी और आठवीं कहाँ गई वो भी आपको बता दिया जाएगा, परंतु जो कक्षा तीन, चार, छः और सात है उनके आपको योगात्मक आकलन कितने लेने हैं, तीन योगात्मक आकलन लेने हैं। ये क्लियर बात यहाँ से। और कब लेने हैं वो आपको शिविरा पंचांग देखनी है, उसमें आपको स्पष्ट किया हुआ है। अब आपको यहाँ जो नोट दिया है इस नोट को अवश्य पढ़ना है। कक्षा पाँच व आठ के विद्यार्थियों के लिए दो दक्षता आधारित आकलन RKSMB के आकलन एक तथा RKSMB के आकलन दो आयोजित के पश्चात कक्षा पांचवी आठवीं बोर्ड हेतु परीक्षा यथावत रहेगी, जिनमें अधिकाधिक दक्षता आधारित प्रश्न सम्मिलित किए जाएँगे। मतलब आपको यहाँ एक बात का ध्यान रखना है कि जो कक्षा पांचवी के विद्यार्थी है और जो कक्षा आठवीं के विद्यार्थी है उनके जो योगात्मक आकलन होंगे वो दो होंगे, जिसको नाम दिया गया है RKSMB के आकलन एक और RKSMB के आकलन दो। और जो आगे जो उनका तीसरा जो आकलन होगा वो पांचवी बोर्ड और आठवीं बोर्ड जो होती है वही उनका तीसरा आकलन समझा जाएगा। अब आगे आपको यहाँ जानकारी दी जा रही है, योगात्मक आकलन प्रपत्र के दो भाग होंगे, भाग एक और भाग दो। जो आप योगात्मक आकलन लेंगे उसमें कितने भाग आएँगे आपको इस बात का अवश्य ध्यान रखना है कि एक तो भाग एक आए, ए आएगा और एक भाग दो आएगा। भाग ए में क्या रहेगा, भाग ए में बिहाइंड ग्रेड की दक्षताओं पर आधारित 15 से 20 वस्तुनिष्ठ प्रश्न विभाग द्वारा उपलब्ध करवाए जाएँगे। अब आपको इस बात को ध्यान रखना है कि भाग एक जो रहेगा उसमें बिहाइंड ग्रेड के जो विद्यार्थी हैं उनकी दक्षताओं के आधार पर 15 से 20 प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहेंगे, वो इस बात को आपको ध्यान रखना है और ये विभाग द्वारा उपलब्ध करवाए जाएँगे। विद्यार्थी को इस वस्तुनिष्ठ प्रश्न पत्र को उत्तर पत्रक या OMR sheet देना है, जिसे RKSMB app पर स्कैन करेंगे। स्कैन फोटो को ऑटोमेटिक साथियों, अब यहाँ कुछ छुपा हुआ है डिजिटल सिग्नेचर के पीछे, तो मैं जितना मैं जानता हूँ ये बता देता हूँ कि जो है 15 से 20 वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहेंगे। जैसा आपने RKSMB के आकलन पहला किया है, बच्चों को OMR sheet उपलब्ध करवाई थी आपने और उस पर आपने उत्तर लगवाए थे और फिर उसको स्कैन करके अपलोड किया था, वही प्रक्रिया इस बार भी रहने वाली है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। अब जहाँ तक मैं जानता हूँ, और अगर मैंने पहले ही कह दिया है कि यदि इस आदेश को समझाने में और आदेश में विरोधाभास आता है तो आप प्राथमिकता आदेश को दीजिएगा। मेरा उद्देश्य बस आप तक इस आदेश को पहुंचाना है और यदि आपको समझ में नहीं आ रहा है तो उसे सरल लैंग्वेज में कन्वर्ट करना है। अब यहाँ आपको देखना है कि भाग दो जो रहेगा या भाग बी हम उसे कह सकते हैं, में ग्रेड स्तरीय दक्षताओं पर आधारित प्रश्न होंगे। जो भाग बी रहेगा उसमें ग्रेड स्तरीय दक्षताओं पर आधारित प्रश्न होंगे। इसका शाला दर्पण पर डाटा एंट्री की जानी है। अब आपको यहाँ ध्यान रखना है कि शाला दर्पण पर किस चीज़ की एंट्री होगी। जो भाग बी के जो आप प्रश्न हल करवाएँगे विद्यार्थियों से, उनकी एंट्री आपको शाला दर्पण पर की जानी है। अब जितना मुझे यहाँ दिखाई दे रहा है, इससे यही क्लियर होता क्योंकि यह डिजिटल सिग्नेचर जो हो रहे हैं, इसके नीचे छिपा हुआ है। आगे जो जानकारी यहाँ दी जा रही है, योगात्मक आकलन उत्तर पुस्तिका प्रिंटिंग तथा वितरण के लिए पंजीयन नोडल एजेंसी ही रहेगी। तो आपको योगात्मक आकलन का उत्तर पुस्तिका प्रिंटिंग तथा वितरण के लिए पंजीयन, पंजीयक कौन रहेगा? आपकी नोडल एजेंसी रहेगी। इस बात को आपको ध्यान रखना है। अब आगे जो आपको यहाँ जानकारी दी जा रही है, उसमें कक्षा कक्षीय प्रक्रिया की आपको जानकारी दी जा रही है। तो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। कक्षा कक्षीय प्रक्रिया आपकी क्या रहने वाली है वो आपको यहाँ स्पष्ट किया गया है। इसके बारे में विस्तृत विवरण आपको यहाँ बताया गया है। आप, आपके लिए स्रोत कौन कौन से रहेंगे, आप एबीएल किट का उपयोग कर सकते हैं। आपको डिजिटल जो प्रवेश, डिजिटल जो RKSMB के ऐप है उसका उपयोग आप कर सकते हैं और RKSMB के ऐप पर आपके लिए डिजिटल पाठ योजना रहेगी। तो ये आपके लिए स्रोत रहने वाले हैं। अब यहाँ छठे बिंदु में आपके लिए जो कहा जा रहा है पेरेंट टीचर मीटिंग तथा दक्षता आधारित रिपोर्ट कार्ड, इसके बारे में भी आपको यहाँ जानकारी दी जा रही है कि अभिभावकों को विद्यार्थी की प्रगति में भागीदार बनाने के लिए दक्षता आकलन के आधार पर डिजिटल दक्षता आधारित होलिस्टिक रिपोर्ट कार्ड तैयार किए जाएँगे और पीटीएम में इन रिपोर्ट कार्ड पर चर्चा की जाएगी। जैसा कि आपने पिछले साल किया था, RKSMB के से आपने बच्चों का टेस्ट लिया था और वो टेस्ट लिया था, उसी के आधार पर डिजिटल रिपोर्ट कार्ड आपके पास आए थे। उन रिपोर्ट कार्ड को आपने अभिभावकों के सामने रखा था और आपने जो चर्चा की थी उसी प्रकार इस साल भी होने वाला है। तो आपको पहली चीज़ तो पेरेंट टीचर जो मीटिंग रहेगी उसमें इस बात का ध्यान रखना है। उसके बाद दूसरे बिंदु पर आपको यहाँ क्लियर किया जा रहा है, उसमें डिजिटल रूप से रिपोर्ट कार्ड तैयार होने से शिक्षकों का कार्यभार कम होगा, जिससे शिक्षकों को क्षमता आधारित रिपोर्ट कार्ड में प्रविष्टि के बजाय अभिभावक शिक्षक के मध्य शैक्षिक चर्चाओं के लिए समय मिल पाएगा। मतलब जो आपका डिजिटल रिपोर्ट कार्ड रहेगा उससे आपका समय बचेगा और जो डिजिटल कार्ड देखने में भी अच्छा होता है और बिल्कुल अच्छा लगेगा। अभिभावकों से चर्चा करने में आपको अधिक समय मिलेगा और विद्यार्थियों को शिक्षण कराने में भी आपको समय मिलेगा। इन रिपोर्ट कार्ड में विद्यार्थियों के प्रदर्शन को बेहतर बनाने के लिए दक्षता आधारित जानकारी और अभिभावक स्तर पर की जाने वाली सहायता का उल्लेख होगा। सब कुछ जानकारी आपको जो कार्ड मिलेंगे, डिजिटल कार्ड मिलेंगे, उसमें जानकारी रहेगी। दक्षता आधारित RKSMB के आकलन तथा परीक्षाओं में विद्यार्थियों की प्रगति से माता-पिता अथवा अभिभावकों को अवगत करवाने के लिए पीटीएम का आयोजन शिविरा पंचांग के अनुसार किया जाएगा। अब जो आपको शिविरा पंचांग दिया गया है उसमें पीटीएम मीटिंग आपको कब लेनी है, संपूर्ण जानकारी आपको दी गई है। अब अगला जो बिंदु यहाँ क्लियर कर रहा है, रिपोर्ट कार्ड की प्रिंटिंग तथा वितरण के लिए पंजीयक नोडल एजेंसी ही रहेगी। अब आपको इस बात का ध्यान रख लेना है कि आपको प्रिंटिंग आपने कैसे करवानी है, वो, वो उसके लिए पंजीयक नोडल एजेंसी ही रहेगी इन रिपोर्ट कार्ड को प्रिंट करवाने के लिए।
अब इस सब, इन सब कार्यों को करने से शिक्षक क्षमता संवर्धन भी होगा। इसकी जानकारी आपको जब आपने एफ एल एन शिक्षण, एफ एल एन प्रशिक्षण प्राप्त किया उसमें भी दी है। तो आपकी क्षमता संवर्धन कैसे होगा, संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ दी गई है। साथियों, मैं प्रत्येक बिंदु को क्लियर करूंगा तो वीडियो काफी लंबा होगा। अब आपको यहाँ जो अगली जानकारी देनी है, क्षमता संवर्धन मिलेगी, क्षमता संवर्धन से संबंधित, वो RKSMBK ऐप की है। तो यहाँ मैं आपके साथ प्रत्येक बिंदु पर चर्चा करूंगा, क्योंकि अधिकतर साथियों को हमारे जो टेक्निकल ऐप है इस पर कार्य करने में दिक्कत आती है। हालांकि मैं जो समय समय पर जो भी ऐप पर अपडेट आता है, आपको कार्य कैसे करना है वीडियो अवेलेबल करवा देता हूं, फिर भी आपको यहाँ आदेश में क्लियर किया गया है, तो हमें पहले उन बातों को समझना है। अब यहाँ आपको बताया जा रहा है, इस ऐप के माध्यम से शिक्षक अपनी कक्षा के विद्यार्थियों का RKSMB के आकलन में प्रदर्शन की जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। मतलब शिक्षक जो है RKSMB के आकलन की जानकारी RKSMB के ऐप के माध्यम से ही प्राप्त कर सकेंगे। इस ऐप को जानने व उपयोग करने के संबंध में शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम अलग से आयोजित किए जाएंगे। तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यदि आपको ऐप पर कार्य करना नहीं आता है तो आपको प्रशिक्षण भी दिए जाएंगे। और मेरे वीडियो तो आपकी लगातार हेल्प करते ही है। जैसे ही कोई नया अपडेट आएगा मैं भी चैनल पर आपके लिए वीडियो अवेलेबल करवा दूंगा। आगे जो यहाँ जानकारी दी जा रही है, विद्यार्थियों के प्रदर्शन के आधार पर RKSMB के ऐप यह दिखाएगा कि उन्हें किस लर्निंग लेवल के समूह में विभाजित किया जाना है। ऐप आपको खुद बता देगा। जो विद्यार्थी के मतलब जो ऐप पर जो का, आप कार्य करेंगे विद्यार्थियों के साथ, तो ऐप आपको खुद बताएगी कि लर्निंग लेवल किस समूह में विद्यार्थी का होना चाहिए। ऑटोमेटिकली ऐप ही विभाजित कर देगी। और पिछले वर्ष यदि आपने देखा होगा तो ऐप आपको ऑटोमेटिक ही बता रही थी कि आपका कौन सा विद्यार्थी लर्निंग लेवल एक में है और कौन सा विद्यार्थी लर्निंग लेवल दो में है। तो आ, ऐप आपके लिए ऐप कार्य आसान करेगी, आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद अगली जो जानकारी यहाँ बताई जा रही है, पूर्व की बात ही इस ऐप में मुख्यतः तीन फेज होंगे। पहले जो आपके पिछले वर्ष तीन फेज हुए थे, उसी तरह तीन फेज इस बार भी होने वाले हैं। पहला जो फेज रहेगा प्री असेसमेंट रहेगा। तो सबसे पहला कार्य जो आपको करना है वो क्या करना है, दक्षताओं की पहचान करनी है। विद्यार्थी प्रदर्शन डेटा से उन दक्षताओं की पहचान करें जिनसे विद्यार्थी संघर्ष कर रहे हैं। जिन दक्षताओं से विद्यार्थी संघर्ष कर रहे हैं उनकी पहचान आपको करनी है। उसके बाद दूसरे नंबर पर क्या कार्य करना है, संकल्प का कार्य करना है। तो RKSMB के ऐप की दक्षता सूची से तीन चार दक्षताओं का चयन करें जिन पर आगामी माह में ध्यान केंद्रित करेंगे। ये इस बात का आपको ध्यान रखना है। तीसरे चरण में आपको यहाँ क्या कार्य करना है, योजना का निर्माण करना है। इस हेतु विविध गतिविधियों, योजना, कार्यपत्रों का उचित चयन कर कक्षा में गतिविधि आधारित शिक्षण करें। मतलब आपको गतिविधि आधारित शिक्षण कराना है, ऐसी योजना बनानी है कि जो बच्चों को जिन दक्षताओं में संघर्ष कर रहे हैं उन दक्षताओं को सिखाने के लिए आपको गतिविधि आधारित शिक्षण करवाना है, उसकी योजना संपूर्ण आपको निर्माण करना है। शिक्षकों को महत्वपूर्ण गतिविधि जैसे बेसलाइन मूल्यांकन, विद्यार्थी समूहीकरण, गतिविधि आधारित शिक्षण इत्यादि अपनी कक्षा में पूर्ण कर ऐप पर अंकित करना है। जैसा कि आप पिछले साल करते आए हैं, आपको ध्यान रखना है कि जो भी आप गतिविधि करा रहे हैं, ऐप आपसे ऑटोमेटिकली कहती है कि आप ये गतिविधि कराएँ, आपके लिए वहाँ वीडियो भी अवेलेबल रहता है। यदि आपको गतिविधि नहीं करानी आती है तो आप गतिविधि कराएँगे विद्यार्थियों से और उन्हें ऐप पर आपको अपलोड भी करना होगा। उसके बाद प्रत्येक कार्य को पूर्ण करने पर उन्हें ऐप पर पुरस्कृत भी किया जाएगा। आप प्रत्येक कार्य को करेंगे तो जैसा आपको पहले सिक्के दिए जा रहे थे, इस बार हो सकता है ऐप में कोई नया अपडेट आए, परंतु यहाँ कहा जा रहा है कि आपको पुरस्कृत भी किया जाएगा। अब दूसरा जो यहाँ चरण रहेगा वो रहेगा ड्यूरिंग असेसमेंट रहेगा, मतलब दूसरा फेज रहेगा। इस फेज के अंतर्गत शिक्षकों को विद्यार्थी की ओसीआर आंसर शीट को ऐप के द्वारा स्कैन कर अपलोड करना होगा। अब ओसीआर आपको कैसे स्कैन करनी है, कैसे अपलोड करना है, ये जानकारी मैं पहले ही अपने वीडियो के माध्यम से दे चुका हूँ और अब आप सीख भी चुके होंगे कि आपको जब बच्चों का ओसीआर आप अपलोड करते हैं तो किस तरह से करते हो, सारी जानकारी आपको पहले से पता है। अब उसके बाद होगा पोस्ट असेसमेंट, ये तीसरा चरण रहेगा। इस फेज के अंतर्गत शिक्षकों को अपनी कक्षा के योगात्मक आकलन के प्रदर्शन की जानकारी उपलब्ध करवाई जाएगी। इस डेटा के आधार पर उन्हें मुख्यतः निम्नलिखित चीजें दर्शाई जाएगी। अब आपको क्या-क्या दर्शाया जाएगा, उन दक्षताओं की जानकारी जिनमें विद्यार्थी सबसे अधिक कमजोर है, वो चीज आपको ऐप ऑटोमेटिकली बताएगी तथा इसके आधार पर आगे का रेमेडिएशन कार्यक्रम आपको कैसे चलाना है, संपूर्ण जानकारी आपको ऐप ही देने वाली है। उसके बाद दक्षताओं को प्रभावी ढंग से सिखाने के लिए सुझावात्मक वीडियो एवं पाठ योजना भी आपको ऐप पर मिलने वाली है। RKSMB के ऐप की दक्षता सूची से तीन चार दक्षताओं का चयन किया जाना है। संकल्प इस फेज में भी जारी रहेगा, मतलब आपको पोस्ट असेसमेंट जो आप लेंगे उसमें आपको जो संकल्प जो रहेगा वो इसमें भी आपका जारी रहने वाला है। अब अगला जो बिंदु है यहाँ कार्यक्रम का प्रबोधन क्या रहेगा, जो RKSMB के ऐप है उसकी जो क्या प्रबोधन रहने वाले हैं, जानकारी क्या रहने वाली वो यहाँ बताया जा रहा है। यद्यपि Rajasthan Ke Shiksha Mein Badhate Kadam कार्यक्रम शाला दर्पण प्रविष्ट तथा ऐप के माध्यम से विद्यार्थियों की प्रगति नियमित जानकारी प्राप्त होगी। जो हमारा शिक्षा विभाग है उनके पास शाला दर्पण पर आप जो डेटा प्रविष्ट करेंगे और ऐप पर डेटा प्रविष्ट करेंगे उससे निरंतर जानकारी प्राप्त उनको होती रहेगी। परंतु कार्यक्रम को सुचारू क्रियान्वयन के लिए राज्य स्तर से संस्था प्रदान तक कार्यक्रम का नियमित एवं प्रभावी प्रबंधन शाला संबलन ऐप द्वारा किया जाएगा। तो शाला संबलन ऐप पर भी इसका निरीक्षण होगा। जो हमारे अधिकारी महोदय हैं, जो हमारे डीडीओ है, वो हमारा सम, और जो हमारे सीडीओ है, सीबीओ महोदय सब हमारे विद्यालय का संबलन करते हैं, तो उनके द्वारा जो ऐप पर डेटा भेजा जाएगा उनका भी विश्लेषण किया जाएगा।
अब उनको किन किन चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ बताया जा रहा है। वर्कबुक की प्रत्येक विद्यार्थी तक पहुँच सुनिश्चित करना, वर्कबुक की पहुँच होने तक डाउनलोड की गई वर्कशीट से अध्ययन आरंभ करवाना, ये साथियों मैं सब चीज़ आपको बता चुका हूँ। विद्यालय विजिट के दौरान प्रगति की समीक्षा करना, समस्त पीओ को ये सुनिश्चित करें, समस्त पीओ ये सुनिश्चित करेंगे कि उनके परिक्षेत्र के तीन से आठ के समस्त विद्यार्थियों के पास वर्कशीट उपलब्ध हो। वर्कशीट का मुद्रण विद्यालय स्तर या पंचायत स्तर पर किया जा सकता है। तो ये कार्यक्रम और प्रबोधन रहने वाला है। इस तरह साथियों आप यहाँ आदेश को रीड करके और समझ सकते हैं। कार्य और दायित्व क्या रहेंगे, ये जेडी, सीडीओ, डीओ, सीबीओ के लिए है। आप भी यदि इन्हें रीड करना चाहते हैं तो आप भी रीड कर सकते हैं। अब यहाँ जो बताया जा रहा है संयुक्त निदेशक स्तर पर करणीय कार्य क्या रहेंगे, वो जानकारी आपको इस आदेश में दी गई है। सीडीओ स्तर से करणीय कार्य क्या रहेंगे, वो जानकारी भी आपको यहाँ दे दी गई है। सीबीओ स्तर से करणीय कार्य क्या रहेंगे, वो जानकारी आपको यहाँ इस आदेश में अवेलेबल करवा दी गई है। पीओ, यूसीईओ स्तर पर जो करणीय कार्य वो क्या रहेंगे, वो जानकारी भी आपको यहाँ अवेलेबल करवा दी गई है। अब संस्था प्रधान स्तर पर करणीय कार्य क्या रहेंगे, इनके बारे में हम यहाँ चर्चा कर लेते हैं। जो संस्था प्रधान महोदय हैं, कार्यक्रम की मॉनिटरिंग हेतु विद्यालय स्तर पर एक शिक्षक को आर के एस एम बी के इंचार्ज बनाएँगे। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि यदि आप विद्यालय स्तर पर संस्था प्रधान का कार्य कर रहे हैं तो आपको आर के एस एम बी के इंचार्ज बना लेना है। उसके बाद दूसरे बिंदु में आपको यहाँ क्लियर किया जा रहा है, विद्यालय में बेसलाइन असेसमेंट, विद्यार्थी की ग्रुपिंग तथा प्रथम तीन कालांश में रेमिडेशन, गतिविधि आधारित शिक्षण, विद्यार्थियों द्वारा वर्कबुक पूर्णता, शिक्षकों द्वारा वर्कबुक जांच एवं असेसमेंट की पूर्व तैयारी शिक्षक ऐप के प्रयोग को सुनिश्चित करेंगे। तो ये संस्था प्रदान के दायित्व रहेंगे। उक्त डाटा की कक्षा अध्यापक द्वारा शाला दर्पण पर यथा समय, अब आपको यह ध्यान रखना है कि जो डेटा है वो किन को एंटर करना है, कक्षा अध्यापक को यथा समय ऑनलाइन आपको शाला दर्पण पर करना है। पीटीएम में माता पिता की भागीदारी सुनिश्चित आपको करनी है। शिक्षकों का सम्मेलन करने हेतु उनकी बेस्ट प्रैक्टिसेस की सराहना और उन्हें सम्मानित आपको करना है। उसके बाद समस्त संस्था प्रधान ये सुनिश्चित करेंगे कि उनके विद्यालय के कक्षा तीन से आठ के सभी विद्यार्थियों के पास वर्कशीट उपलब्ध हो। वर्कशीट का मुद्रण विद्यालय या पंचायत स्तर पर किया जा सकता है। तो ये प्रधानाध्यापक के दायित्व रहेंगे। अब यदि आप शिक्षक हैं तो आपके दायित्व क्या है, शिक्षक स्तर के करणीय कार्य क्या है, वो भी आपको यहाँ बताया गया है। तो इनकी चर्चा करना भी साथियों यहाँ अनिवार्य बनता है, क्योंकि इतना लंबा आदेश जो मैंने आपको बताया है क्लियर करके, उसमें सबसे मुख्य बिंदु यही है। आपको करना क्या है, विद्यार्थियों की उनके सीखने के स्तर के अनुसार ग्रुपिंग करनी है। मतलब आपको यहाँ क्लियर हो जाता है कि जो बच्चा जिस ग्रुप में रह सकता है आपको ग्रुप में करनी है। आप बेस लाइन लेंगे, उसके अनुसार आप लेवल एक और लेवल दो में विद्यार्थियों को रखेंगे। पहला कार्य तो आपको ये करना है। रेमिडेशन अवधि के दौरान कार्य पुस्तिकाओं का उपयोग करके रेमिडेशन का संचालन करें। आपके पास जब भी कार्य पुस्तिका आ जाएगी तो आप जो रेमिडेशन करवाएँगे बच्चों का, उनमें कार्य पुस्तिकाओं का उपयोग आपको अनिवार्य रूप से करना है।
सितंबर अंत तक प्रथम तीन कालांश में रेमिडेशन गतिविधि आधारित शिक्षण विद्यार्थियों द्वारा वर्कबुक पूर्णता पर ध्यान देवे, इस बात का आपको ध्यान रखना है। समेटिव असेसमेंट की पूर्व तैयारी शिक्षक ऐप के प्रयोग को सुनिश्चित करेंगे। आपको समेटिव असेसमेंट होगा या आपका ऐसे होगा, उसकी पूर्व तैयारी करनी है और जो ऐप का जो है RKSMB के ऐप है उसका प्रयोग भी आपको सुनिश्चित करना होगा। उक्त डाटा की कक्षा अध्यापक द्वारा शाला दर्पण पर यथा समय प्रविष्टि करवाएँ। तो आपको ध्यान रखना है कि यदि आप कोई सी भी कक्षा को पढ़वा पढ़ाते हो, लेकिन जो कक्षा अध्यापक है उनको आप डेटा देंगे और वो कक्षा अध्यापक महोदय शाला दर्पण पर जो भी मॉड्यूल प्रारंभ होगा उस मॉड्यूल पर समय पर प्रविष्टि आपको करवा देनी है। नियमित वर्कबुक जांच करें। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो वर्कबुक विद्यार्थियों को दी जाएगी उसकी नियमित जांच कर जांच करें व सुधार के लिए विद्यार्थियों को प्रोत्साहित करें। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि विद्यार्थी ने कोई गलती करी है तो सुधार के लिए उन्हें प्रोत्साहित करना है। वर्कबुक में दिए गए फॉर्मेटिव असेसमेंट का संचालन कर विद्यार्थियों के स्तर में आ रहे सुधार का वर्कबुक में रिकॉर्ड संधारण करें। अब इस बात को आपको ध्यान रखना है कि जो फॉर्मेटिव असेसमेंट वर्कबुक में दिया हुआ है वो आपको सप्ताह के अंत में लेना है, तो उसके सुधार के अनुसार आपको रिकॉर्ड संधारण वर्कबुक में करना है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। विद्यार्थियों के कक्षा के प्रदर्शन की निरंतर समीक्षा करें। आपको क्या रखना है कि विद्यार्थियों को जो कक्षा में प्रदर्शन रहेगा उसकी निरंतर समीक्षा करते रहना है ताकि वह कठिन दक्षताओं को पुनः प्राप्त कर सके। उसके बाद अगला बिंदु आपको यहाँ क्लियर किया जा रहा है, समग्र रिपोर्ट कार्ड का उपयोग करके पीटीएम का संचालन आपको करवाना है। ये जिम्मेदारी हालांकि संस्था प्रधान की रहेगी, लेकिन आप भी उसमें भागीदार उतने ही रहेंगे जितने संस्था प्रधान महोदय जिम्मेदार रहेंगे। तो उम्मीद करता हूं साथियों, शैक्षणिक सत्र 2023 में जो दक्षता आधारित शिक्षण जो उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु Rajasthan Ke Shiksha Mein Badhate Kadam कार्यक्रम के लिए विस्तृत कार्य योजना तैयार की गई है, उसको आप समझ पाए होंगे। और मैं आपको एक बार फिर याद दिला दूं कि यदि आपके पास ये कार्य योजना नहीं पहुंची है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहां मैंने एक telegram channel का लिंक उपलब्ध करवा रखा है। उस telegram channel पर आप जाकर ये जो पूरी योजना कार्य योजना है इसको वहां से डाउनलोड कीजिएगा और प्रिंट करके अपने विद्यालय में रखिएगा और उसी अनुरूप कार्य करिएगा। और हाँ साथियों, मैं फिर याद दिला दूं कि मैंने ये वीडियो सिर्फ आपको इस, इस कार्य को आसान करने के लिए बनाया है कि आप इस चीज़ को समझ सके। मैंने आपको समझाने का प्रयास किया है कि पूरे सत्र पर्यंत आपको क्या कार्य करना है, परंतु यदि मेरे समझाने में और जो ये आदेश है, ये कार्य योजना है, इसमें किसी प्रकार का विरोधाभास है तो आप प्राथमिकता इसी कार्य योजना को दीजिएगा या इसी आदेश को दीजिएगा। मेरे वीडियो को प्राथमिकता देने की आवश्यकता नहीं है। मिलते हैं साथियों इसी तरह के नवीन अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।